क्या दुनिया भर में हरकंप मचा चुके कोरोना वारस को लेकर सालों पहले की गई भविश्वानी सच हो जाएगी पिछले कुछ दिनों से एक किताब के बारे में सोशल मीडिया पर जानकारी सामने आ रही है कहा जा रहा है कि End of Days नाम की किताब में कोरोना को लेकर सालों पहले भविश्वानी कर दी गई थी इसमें कहा गया था कि पूरा विश्व किसी गंभीर बिमारी की चपेट में आएगा जैसा इस किताब में लिखा है वैसा ही अभी हो रहा है अमेरिकी लेखक डिन कुंट्स के किताब में खतरनाक वाइरस को लेकर 40 साल पहले चेतावनी दे गई थी अब एक और किताब में वाइरस के बारे में बताया गया है अमेरिका की ही लेखी का सिल्विया ब्राउनी ने जुलाई 2008 में End of Days नाम की एक किताब लिखी थी उसमें उन्होंने लिखा था कि 2020 में नीमोनिया जैसी गंभीर बिमारी पुरी दुनिया में फैल जाएगी यह बिमारी फेपडो और स्वार्श नलियों पर हमला करेगी और इसका कोई इलाज नहीं होगा हलाकि इसमें उन्होंने ये भी लिखा है कि ये वाइरस अचानक खत्म हो जाएगा एक बार जाने के बाद दस साल बाद यह बिमारी फिर से लोटेगी और फिर से अपने आप ही खत्म हो जाएगी लेकी का अपने आपको मनवे ज्यानिक वा अध्यात्मिक गुरू बताती थी उनका कहना था कि उनके पास कई अलोकिक शक्तिया है वे बहुत जादा फेमस थी टीवी और रेडियो पर उनके कई शो आते थे 20 नवंबर 2013 में उनका निधन हो गया था लेकिन अब फिर कोरोना के कारण वे चर्चा में आ गई है उनके इस किताब की बिक्री अचानक से बढ़ गई सिल्विया ब्राउनी के बेटी का कहना है कि किताब की बिक्री इतनी हो रही है कि हमारे पास ही अब स्टॉक नहीं बचा है